वीवो ओपेन सेटेस प्राइवेट फोटोस एंड वीडियो सेटिंग नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर में आपको बताऊंगा कि वीवो के फोन पे आप जो है अपने फोटोस और वीडियो ठीक यानि कि आपको कोई पीक्चर गेलेरी से आपको यहाँ पर दोस्तों हाइट कर देना है या तो फिर कोई पीक्चर जो है गेलेरी पर है और आप लोगों को यहाँ पर शो करना नहीं चाहते है ठीक है तो उनको प्राइवेट कैसे करे तो आज के इस वीडियो पोटोस में आ कि आन तक देखें यहाँ पर जो एक फ्यूचर है उसके इस्तिमाल करके आप जो है फोतोस वीडियोस फाइल एप्लिकेशन जो भी है आप उनको प्राइवेट कर सकते हैं ठीक है तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वह शुरू कर लेते हैं वीडियो शुरू करने स हैं तो दोस्तों आईए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पर कैसे हम इसको कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो हमें जाना है अपना एलबाम पर ठीक है तो हम दोस्तों यहाँ पर ओपन करते हैं अपना ही कोई पिक्चर तो यहाँ पर प्राइवेट करना चाहते हैं इस पिक्चर को तो कोई पिक्चर को आप यहाँ पर हाइट करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों आपको प्राइवेट करने के लिए मौर पे क्लिक करना है यहाँ आप देख सकते हैं मौर तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है उसके बाद दो ठीक है, move to file safe, उसके बाद दुबारा से आपको यहाँ पर move to file safe करना है, यदि आप ये चीज पहली बार कर रहे हैं, तो आपको दोस्तो password create करना परेगा उसके लिए, ठीक है, कोई डिकर नहीं है, आप जैसे ही move to file safe करोगे, next interface पर आपको password add करने का option देगा, दो बार आपको password add करना है, एक बार confirmation के लिए आपको करना होगा, ठीक है, तो यह कर लेने के बाद दोस्तो, confirmation password वगरा, तो password वगरा, यहाँ पर उसको सब कुछ, जो है, confirm कर लेने के बाद, आपको यहाँ पर click करके, उसमें अपना जो picture है, उसको बेच देना है, ठीक है, तो मेरा जो password है, वो ह यहाँ पर जो picture है, वो चला गया है, move to file safe, तो यह है, दोस्तो, picture height करने का तरीका, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तो, चलिए, हम download पर जाते हैं, और कोई video यहाँ पर हम उसको जो है, height करके देखते हैं, तो यहाँ पर भी दोस्तो, कुछ picture सी है, दुबारा से, ठीक है, तो तो यहाँ पर दोस्तो, यह भी set हो गया, अभी दोस्तो, यहाँ पर आप जो है, एक, दो, तीन, ठीक है, तो इन सब को भी आप यहाँ पर move to file safe कर सकते हैं, select करके, तो यहाँ पर दोस्तो, मुझे कुछ video दिखाई दे रहा हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर दोस उस वीडियो के उपर में, move पे click करना है, I mean, आपको more पे click करना है, move to file safe करके, उसको भी move कर देना है, ठीक है, उसके बार password अपना भर देना है, यहाँ पे, और यहाँ पे अपना जो, वीडियो है, वो भी hide हो चुका है, तो इस प्रकार से, दोस्तों, आप जो है, वीवो के phone से, ठीक है, किसी भी वीवो के phone से, आप अपना photos, वीडियो सबको private कर सकते हैं, अभी दोस्तों private कर दिया, आप जितना भी जाकिए, पुरा phone पे दुन्डोगे, तब भी आपको यह जो है, नहीं मिलेगा, कहीं पर भी नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों, यह बिलक जाते हैं, ठीक है, काफी interesting है यहापर, तो आप दोस्तों जब इसको height कर देते हैं, तो कोई भी यहाँ पर इसको देख नहीं पाएगा, ठीक है, जीतना भी phone पे जाके search कर ले, उसका नजर इसमें कभी भी नहीं जाएगा, तो दोस्तों, अभी बात आते हैं, कि वो height किया ठीक है, वो प्राइविट के वाँ पिक्चर्स और वीडियो कहा पर होगा, तो आप देख सकते हैं, मैंने पहले ही area से mark लडिया है, वो है file manager पे, file manager पे दोस्तों, मैंने तो यहाँ पर आपको पहले कहा था कि कहीं भी नहीं मिलेगा, तो file manager पे कहा पे हैं, तो file manager पे भी दो दोस्तों चलिए इसमें आपको क्लिक करना है ठीक है आप देख सकते हैं फाइल सेफ तो जैसे आप फाइल सेफ पे क्लिक करोगे अपना पास्टोड यहाँ पर भर देना है और आपका जो पिक्चर है वो यहाँ पर आपको दिखाए देगा वीडियो जो है वो यहाँ पर उसके लिए आपको move in पर click करना है जाकि picture को select करके move कर देना है ठीक है यहाँ पे तो इस प्रकर से दोस्तों आप जो है अपना जो pictures और वीडियो से उनको private कर सकते हैं अभी दोस्तों इनको remove करने के लिए यहाँ से ठीक है इनको यहाँ से दोस्तों private से हटाने के लिए आपको select कर लेना है और आपको यहाँ पे move out कर देना है ठीक है जैसे move out करेगे तो सब कुछ gallery पर ही चला जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक एक करके इसको यहाँ पर move out करता हूँ ठीक है original directory तो जहाँ से मैंने इसको move किया है वह वही पर वापस चला जाएगा तो यहाँ पर हो गया videos तो हम video को भी वापस बेच देते है gallery पर ठीक है तो यह हो गया दोस्तों आपका photos और videos private करने का setting उमेड करते हैं आपको video पसने होगा video अच्छा लगा हो तो video को जाके like करे channel को subscribe नहीं किया है तो वह भी कर दीजे और आज के इस video पर बस इतने thanks for watching